hello guys, जब तक मैं recipe बना रही हूँ जल्दी से recipe गेस कर लीजिए। मैंने अनियन को फ्राई कर लिया है। अच्छा, अनियन को तभी तक फ्राई कीजिएगा जब तक आप जितना, मतलब अगर आप चाहते हैं हंड्रेड परसेंट फ्राई तो एट्टी परसेंट फ्राई पे निकाल लीजिएगा, क्योंकि अनियन जो है अपनी गर्मी में भी पकता है। उसके अलावा मैंने दूसरी जगह पानी बॉईल कर दिया। उसके अंदर जो भी मुझे मसाले डालने हैं, खड़े मसाले जिसे हम बोलते हैं, जो आपको अच्छे लगते हैं वो डाल दीजिए। हाँ, ये मसाले हम बाद में निकाल लेंगे। दो स्टेप कंप्लीट हो गए, अब हम तीसरे स्टेप की तरफ आए हैं। इसमें मैंने अपनी पसंद की सब्जियां ली हैं। उसमें दही, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, मिर्च और हल्दी टेस्ट के अकॉर्डिंग डालकर उसे मैरिनेट करके रख दिया है। साथ ही में मैंने इसमें जो अनियन फ्राई किए थे वो मैं ऐड कर रही हूँ और अच्छे से उसे मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा लास्ट में एक ऑयल डालकर इसे फिनिश कर दूँगी। अच्छा, आपने कभी Biryani by kilo की Biryani खाई है? अगर खाई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इतनी महंगी Biryani देते हैं वो, मतलब Veg biryani इतनी महंगी और क्वांटिटी बहुत ही कम होती है। उतने में आप उससे ज़्यादा टेस्टी थ्री टाइम Biryani आप घर पे बना सकते हैं। वो कुछ नहीं करना, आपके सामने मैं Biryani बना रही हूँ। जीरा डाला मैंने इसमें, जो सब्जियाँ मैरिनेट करके रखी थी वो डाल दी। इसके अलावा साइड में एक दूध गर्म कर लिया जिसमें मैंने फ्लेवर के लिए हरी मिर्च डाल दी ताकि उसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाए, और केसर डाल दिया। अच्छा, सब्जियों को ना मैंने 80 परसेंट तक यहाँ पर कुक कर लिया है, लेकिन मेरे पास ये कढ़ाई छोटी थी तो मुझे आधी सब्जियों को बाहर निकालना पड़ा। इसमें फिर मैंने एक पहले सब्जियों की लेयर दे दी, उसमें स्प्रिंग अनियंस की लेयर दे दी, जो अनियंस मैंने फ्राइड अनियंस किए थे। फिर जो rice बॉइल्ड किए थे उसकी एक लेयर डाल दी और उस पर पुदीना और स्प्रिंग अनियंस डाल दिए। अगर आपके पास कढ़ाई बड़ी हो तो उसमें इसकी डबल लेयरिंग कर सकते हो आप। इसमें जो मैंने वो रस बनाया था वो डाल दिया। अब 80 परसेंट दोनों चीज़ें कुक हैं, 20 परसेंट हमें इसे दम लगाकर कुक कर लेना है। आटा रखा था मेरे पास, उसको हल्का सा गीला कर कर इस तरीके से दम लगा लिया। इस कढ़ाई का तला जो है मोटा है तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है इसके नीचे कुछ भी रखने की। अगर बर्तन का तला पतला हो तो नीचे तवा रख लीजिएगा। फाइनल फिनिशिंग दिखाती हूँ कैसी बनी है Biryani. ये बहुत ही टेस्टी है, आप भूल जाओगे Biryani by kilo की Biryani या कहीं की भी Biryani. बहुत जल्दी बन गई है, बहुत थोड़ी सी चीज़ें चाहिए, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe और लाइक ज़रूर करें। Bye bye.